सो हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में LUPIN SHARE के बारे में बात करेंगे। जो शेयर का प्राइस है यहाँ पे सेवन हंड्रेड थर्टी टू रुपये पॉइंट नाइन्टी पैसे है और इस शेयर में आज हमें जो है फोर परसेंट तक के रिटर्न्स देखने को मिले हैं। आगे हम इस शेयर के वन मंथ के रिटर्न्स को देखते हैं तो वन मंथ में जो शेयर है उसने हमें ten point forty four percent तक के रिटर्न्स दिए हैं। साथ ही अगर हम मैक्स में ऑल टाइम की यहाँ पे बात करते हैं, ऑल टाइम में शेयर में हमें यहाँ पे thirty one thousand three hundred fifty nine point twenty three percent तक के रिटर्न्स देखने को मिले हैं। आगे हम इस शेयर के डिलीवरी और वॉल्यूम की बात करते हैं तो जो शेयर की वॉल्यूम है टुडे की वो 14 लाख की है, यानी इस शेयर में टोटल जो है आज 14 लाख तक शेयर ट्रेड हुए हैं। और जो शेयर की वॉल्यूम है यस्टरडे की वो 3 लाख की है, वन वीक एवरेज की 4 लाख की और वन मंथ एवरेज की 12 लाख की, यानी कि इस शेयर में टोटल जो है 3 लाख से लेकर 14 लाख तक शेयर ट्रेड हुए हैं। और जो शेयर की डिलीवरी है यस्टरडे की वो 64,000 की है, वन वीक एवरेज की 1 लाख की और वन मंथ एवरेज की 3 लाख की। आगे हम जो है इस शेयर के रेजिस्टेंस और सपोर्ट लेवल के बारे में देखते हैं तो यहाँ पे जो शेयर है उसने अपने तीनों रेजिस्टेंस लेवल को ब्रेकआउट करते हुए हमारा जो टारगेट है यहाँ पे सेवन हंड्रेड फिफ्टी रुपये के अराउंड यहाँ पे रहने वाला है। वैसे तो जो ये शेयर है यहाँ पे लॉन्ग टर्म के पर्सपेक्टिव से काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है और अगर आप इस शेयर को यहाँ पे लॉन्ग टर्म के पर्सपेक्टिव से होल्ड करके रखते हैं तो लॉन्ग टर्म के पर्सपेक्टिव से इस शेयर के आपको जो है यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव रिटर्न्स देखने को मिल जाएंगे। शेयर है वो फार्मा सेक्टर से बिलोंग करता है तो ये जो शेयर है लॉन्ग टर्म के पर्सपेक्टिव से यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा बढ़िया इस शेयर के आपको जो है रिटर्न्स देखने को मिल जाएंगे।